हिंदी दिवस के शुभ अवसर पर और विदेश में जुड़ने वाले सभी हिंदी प्रेमियों को मेरी तथा भारत सरकार के विदेश मंत्रालय की ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि हिंदी दिवस और हिंदी पखवाड़ा के अवसर पर हमारे मिशन, केंद्र समूह और शिक्षण संस्थाओं के साथ मिलकर व्यापक रूप से विभिन्न कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं, जिसमें हिंदी प्रेमियों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है। हिंदी भाषा सरल है, सहज है, वैज्ञानिक है। जैसा बोलो वैसा लिखो और जैसा लिखो वैसा ही बोलो। इन्हीं खूबियों के कारण हिंदी आज भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली और समझे जाने वाली भाषा है। इस बात की खुशी है कि हिंदी भाषा अब विदेशों में भी बहुत अधिक लोकप्रिय हो रही है और वह भारत की कहीं ना कहीं पहचान बन चुकी है। वैश्विक मंचों पर माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा हिंदी में दिए गए भाषण अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हिंदी का कद बढ़ाने में कामयाब हुए हैं। उनके शब्द देश विदेश के हिंदी प्रेमियों के लिए प्रेरणा के स्रोत हैं और साथ ही युवा पीढ़ी भी अब बढ़ चढ़कर हिंदी बोलने में काफी दिलचस्पी ले रही है। मुझे विश्वास है कि हम सब हिंदी को सरलतम रूप में अपनाएंगे और अपने कामकाज में दैनिक दिनचर्या की रोजमर्रा की भाषा की तरीके से इसको इस्तेमाल करेंगे और अधिक से अधिक इसका प्रयोग करेंगे। भारत सरकार की राजभाषा नीति का आधार सद्भावना, प्रेरणा और प्रोत्साहन है। यही कारण है कि हमें इसी राज संबंधी होने के कारण अनुदेशों एवं आदेशों का पालन तत्परता तथा ईमानदारी के साथ किया जाना चाहिए, क्योंकि यह हमारा संवैधानिक कर्तव्य भी है। आइए हम सब इस अवसर पर संकल्प लें कि हम सब मिलकर राजभाषा हिंदी और अन्य भारतीय भाषाओं को माध्यम बनाते हुए सफलता के नए आयाम स्थापित करेंगे। एक शिक्षित, सुदृढ़ और विकासशील से हटकर विकसित देश बनाने का प्रयास करेंगे। देश विदेश में रहने वाले हिंदी प्रेमियों से मुझे एक और गुजारिश करनी है, एक और बात मैं उनसे दरख्वास्त करना चाहती हूँ कि आप अपने बच्चों को हिंदी भाषा तथा अन्य देश की भाषाओं में बातचीत करने के लिए आगे बढ़ाएं और उनको शिक्षा दीक्षा भी इन भाषाओं की अवश्य दें, ताकि वह अपने संस्कारों से तथा भारत की संस्कृति से जुड़े रहें। एक बार फिर आज हिंदी दिवस के अवसर पर और हिंदी पखवाड़े के अवसर पर आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।